क्या दूसरे के मन की बात को जान लेना को इनसान हमारे बारे में क्या सोच रहा है इन बातों को जान लेना क्या संबह है तो इसका उत्तर है हाँ सौ प्रतिशत तो नहीं लेकिन किसी हद तक आप किसी के भी मन की बातों को जान सकते हैं समझ सकते हैं लेकिन अगर आप भी इसे सीखना चाते हो तो आप इस वीडियो को बहुत ध्यान और समझ के साथ देखिए और इस वीडियो में जो प्रियोग आपको बताये जा रहे हैं उन्हें आप लगातार अभ्यास करने की कोशिश कीजिए तभी आप किसी के भी मन की बात को समझ पाए वैसे ये सब प्रियोग आपको कोई बताएगा नहीं क्योंकि बहुत सारे एस्टरोलोजर जो जो जोतिशी हैं वो यही सारे प्रियोग करके आपके मनो भावों को जान लेते हैं आप जैसे ही उनके पास जाते हैं वो पहले ही आपके मनो भावों को पढ़ना शुरू कर दे आप अपने बारे में उन्हें थोड़ा बताते हैं और वो आपको आपके ही बारे में बहुत कुछ बता देते हैं तो आपको लगने लगता है कि यह जोतिशी तो बहुत चमतकारी है इन्हें हमारे भूत काल के बारे में हमारे भवश्य के बारे में सब कुछ पता है पर यह व पर बाते नहीं बता सकतें, क्योंकि उनका घर और उनका बिजनिस इसी सही चलता है, तो आईए अब हम शुरू करते हैं, कि इसको किया कैसे जाता है, सबसे पहली बात है, कि अगर आप किसी के मन की बात को जानना चाहते हैं, तो उसके लिए आपके मन का शान्त होना बहुत ज उनके पास जो कोई भी शिक्षा लेने आता था, वो उन्हें सिखाते थे कि तुम शब्दों से नहीं मन के भावों से बातचीत करना सीखो, इसे टेलीपैथी भी कहा जाता है, जो बिना कुछ कहे एक दूसरे के साथ मनी मन में बात कर लेना, कई बार आप लोगोंने महसूस कि होगा कि आप किसी के बारे में सोचते हैं और वो इनसान आपके सामने आ जाता है, या उसका फोन आ जाता है, कहीं न कहीं आपके मन की बातें उस तक पहुच जाती है, और उसके मन की बात आप तक पहुच जाती है, तो जो जैन फकीर थे, वो अपने सारे शिश्यों को एक प्रियोग सिखाते थे कि तुम अपने आपको एक कमरे में बंद रखो और एक भी शब्द नहीं बोलना है किसी से कोई बात नहीं करनी है सबसे पहले तो तुम अपनी वानी को शांत करो जब तुमारी वानी शांत होगी तभी तुमारा मन शांत होगा हमारी वानी ही हमारे वि प्रियोगों के द्वारा शांत होने लगता था तो गुर्जियव क्या करते थे अपने मन में एक शब्द बोलते थे जिसे कि गुलाब का फूल और जब तक वो शब्द उन शिशों को सुनाई नहीं देता था वो उन शिशों से इसी प्रियोग को लगातार करवाते रहते थे वो एक ही कोई शब्द अपने मन से बोलते रहते थे और उस शब्द को धीरी धीरी वो सारे शिश्य आसानी से सुन लेते थे बिना मुझ से कुछ भी बोले आप कहोगे ये सब बकवास बाते हैं ये बिलकुल भी बकवास बाते नहीं हैं ये प्रूवड साइंटिफिक बात तब ही मनोवेग्यानिक लोगों के सामने सब लोग अपने दिल की हर बात खोल कर रख देते हैं उन्हें लगता है कि इन्हें हमारे बारे में सब कुछ समझ में आता है ये तो हमारे मन की बाते पढ़ लेते हैं जो लोग मनोवेग्यानिकों के पास जाते हैं उन्हें लगता को अपनी उर्जा को आप से connect कर लिया इसलिए जो भी आपके हाव भाव हैं उसकी उर्जा को वो मनोवेज्ञानिक महसूस कर पाता है समझ पाता है कि जब तक आप बोलते रहते हैं सामने वाले सुनते रहते हैं आप बोलना बंद करते हैं तबी सामने वाला जो बोल रहा है वो आप सुन पाते हैं यदि आप दोनों ही लगातार बोलते रहेंगे तो किसी को कुछ समझ भी नहीं आएगा ठीक इसी तरह यदि आपका मन चुप है तबी आप किसी दूसरे का मन सुन सकते हैं मन के चुप होने का मतलब है कि आप विचार और कल्पनाओं से बाहर निकल कर उन्रते शांत हो जाएं इसे ही चित्त का शांत होना कहते हैं कहते हैं कि इस मन की शक्ति योग के बल पर जो योगी लोग होते हैं वो चीटियों के पैरों में बंधे घंगरों की आवास तक भी सुन सकते हैं तो लोगों के मन में तो दुनिया भर का शोर मचा हुआ है, वो आपको कैसे नहीं सुनाई देगा, लेकिन इसके लिए आपको एक बात बता दूँ, जिन लोगों का मन बहुत चंचल रहता है, बहुत दोड़ता रहता है, ऐसे लोग अपने ही मन की बातों को ठीक से नहीं समझ बाते, तो वो किसी और के मन की बात को क्या समझ पाएंगे, मैंने एक कहानी सुनी, एक फकीर हुए लाउसू, वो अपने एक शिश्य के साथ, रोज सुबह में वाक करने जाते थे, एक दिन जो उनका शिश्य था, तो उस दिन उनका शिश्य अपने मित्र को भी साथ लेकर आया, तो मौर्निंग वाक के टाइम पे उनका शिश्य और उसका मित्र भी साथ साथ चलने लगा, वो काफी देर तक ऐसे ही पैदल चलते रहे, किसी ने कोई आवाज नहीं की, जो उनकी शिश्य का मित्र था, वो बड़ा हैरान हो रहा था, कि ये लोग कुछ बोलते क्यों इतनी देर से चुप क्यों हैं ये लोग, तो उसने सोचा, मैं ही बात शुरू करता हूँ, और काफी समय गुजरने के बाद, उसने सरफ इतना कहा, कि कितनी अच्छी सुभा है, कितना अच्छा मौसम है, जब उस शिश्य के मित्र ने ये बात कही, तो लाउसू ने कहा, कि क मैं इसने ऐसा कौन सा शौर मचा दिया, तो लाउसू ने अपने शिश्य से कहा, कि मेरा मन अब पूर्ण तहश्य शान्त हो गया है, अब जरा सी भी आवाज, मुझे शौर गुल मालूम होती है, सुबह अच्छी है तो है, मौसम अच्छा है तो है, मैं भी देख रहा था कि मौसम अच्छा है, तुम भी देख रहे थे, तो इस बात को व्यर्थ में बताने का मतलब ही क्या हुआ, मेरे मन में ऐसी शान्ती भर गई है, कि ये व्यर्थ की बातें मुझे अब बिल्कुल अच्छी नहीं लगती, क्योंकि मैं बिना बोले ही सब कुछ सुन सकता हूँ, औ मुझे शब्दों की जरूरत ही नहीं है, अगर आप भी चाहते हैं, कि आप दूसरे लोगों के मन की बात जान सकें, तो उसके लिए आप एक प्रयोग करें, सबसे पहले आप दिन में कुछ समय निश्चित करें, कि इस समय से इस समय तक आप कुछ नहीं बोलेंगे, और उस की धीरे इसे देखते हुए आपका मन शान्त होने लगेगा, इसे ही महात्मा बुद्ध ने अनापानसती योग कहा है, जिसमें आपका पूरा ध्यान आपकी श्वासों पे रहता है, इससे आपके मन में पूर्ण तह शान्ती आजाती है, और जब आपका मन पूरी तरह से श सामने वाले की हर बात को समझ लेगा, और वो जो कह रहा है, उसकी जूठी बातों में वो कभी नहीं फसेगा, क्योंकि एक शान्त चित्त वाला वो सब कुछ सुन सकता है, जो एक साधरन इंसान कभी नहीं सुन सकता, अगर आप भी चाहते हैं कि आप लोगों का मन पढ़ सक उनके मन में चल रही भावनाओं को महसूस कर सकें, तो उसके लिए आप अपने मन को शांत करने का अभ्यास करें, और जब आपका मन शांत हो जाए, तो धीरे धीरे लोगों के मन में घहरे जांकने की कोशिश करें, उनके हाव भाव को समझने की कोशिश करें, उनके कि आपको यही अभ्यास निरंतर करना होगा जिस दिन आपका अभ्यास सिद्ध हो जाएगा आपको बिना कहे भी लोगों के मन की सारी बातें बिल्कुल साफ सुनाई देंगी अब आप ये सोच रहे होंगे कि किसी और के मन की बात पता करके हमें क्या फाइदा मिल जाएगा लेकिन मैं आपको बता दूँ कि इसका फाइदा आपको जीवन के हर छेत्र में मिलेगा चाहे वो आपके रिष्टे हो आपके क्लाइंट्स हो आपकी नौकरी का इंटर्वियू हो जिन्दगी के किसी भी छेत्र में चले जाओ अगर आप सामने वाले के मन की बातों को समझ पाओ महसूस कर पाओ तो आप जिन्दगी में हर काम्या भी हासल कर सकते हो इसके बहुत फाइदे हैं इससे आपको कोई भी इंसान जूट बोलके दोखा नहीं दे सकता कोई आपका इस्तमाल नहीं कर सकता आप हर तरह की भावनात्मक चोट खाने से बच जाएंगे कोई आपके पैसों को लूट कर नहीं जा सकता और एक बात में आपको बता दूँ कि ये प्रियोग एक ही दिन में सिद्ध नहीं होते हैं इन में थोड़ा समय लगता है बहुत जादा तो नहीं लेकिन कुछ महिनों के अभ्यास से ही आप जल्दी ही किसी के भी मन की बातों को आसानी से जान लेंगे